दो अपडेट्स हैं आप सारे लोग के लिए जितने भी इन्वेस्टर्स हैं। सबसे पहला अपडेट तो SEBI के सर्कुलर को लेकर ही है, जिसके बारे में मैंने कई बार पीछे वीडियोस में बात किया है। तो यहाँ पे उस सर्कुलर का एक और यहाँ पे हमें रिजल्ट देखने को मिल गया। धन जो ऐप है, जो ब्रोकिंग ऐप है धन, वो 50% जो डिस्काउंट देती थी फीस में फीमेल इन्वेस्टर्स को, फीमेल ट्रेडर्स को, उसको, उस सर्विस को उसने बंद कर दिया है। क्यों बंद कर दिया है? तो सिंपल सा रीज़न है, क्योंकि जो सर्कुलर के अंदर जो एक तरीके से डिस्काउंट मिलता था एक्सचेंज फीस में ब्रोकर्स को, वो SEBI ने तो अब ख़त्म ही करवा दिया। ज़ेरोधा ने हिंट दे ही दिया कि हम चार्जेस बढ़ाने वाले हैं, और धन ऐप ने तो जो वो फीमेल्स को 50% डिस्काउंट देती थी उसको बंद कर ही दिया। तो एक तो ये अपडेट थी जो भी धन ऐप के यूजर्स हैं उनके लिए। दूसरा अपडेट ये है कि मनी कंट्रोल की एक और एक्सक्लूसिव खबर आई है, जहां पे एक बात पहले मैं बोल दूं, आपको इस खबर को निगेटिव की तरह नहीं लेना है, ये तो आपका पर्सपेक्टिव है, नजरिया, आप इसको निगेटिव लो या पॉजिटिव लो, मैं तो पॉजिटिव वे में ही बता रहा हूँ। SEBI ने पिछले 12 महीनों में बहुत सारे mutual fund हाउसेज पे एक तरीके से रेड मारी है, इंस्पेक्शन किया है, सरप्राइज इंस्पेक्शन किया है, मतलब बता के नहीं गए हैं, सीधा धप्पा मार दिया है। अब ऐसा क्यों किया है? ऐसा किया है ताकि वो जो, जो भी तरीके की इलीगल एक्टिविटी होती है उसको कम से कम किया जा सके, रोका जा सके। अब देखो यहाँ पे ऐसा नहीं कि स्कैम हो गया, SEBI स्कैम होने के बाद जा रहे हैं, यहाँ SEBI ये जो रेगुलर इंस्पेक्शन, एक तरीके से इसको SEBI रेगुलर बना रही है कि टाइम टू टाइम बिना बताए वो mutual fund के ऑफिसेज वगैरह में जाएंगी और वहाँ पे इंस्पेक्शन करेगी। इस इंस्पेक्शन में जो टॉप एग्जीक्यूटिव्स हैं, ऑफिसर्स हैं, वहाँ पे उनके मोबाइल्स की, आईपैड वगैरह की डिवाइसेस की छानबीन भी की गई है। तो पूरी तरीके से यहाँ पे SEBI स्कैम को, फ्रंट रनिंग को, मैनिपुलेशन को रोकने की कोशिश कर रही है। तो इसको आपको पॉजिटिव वे में लेना है। ये हम mutual fund इन्वेस्टर को सेफ गार्ड करने के लिए ही SEBI ले रही है। अब क्वांट के अंदर जो एक्शन हुआ है और ये जो एक्शन है पिछले 12 महीने में हुआ है, ये दोनों डिफरेंट है। अच्छा एक चीज़ बता दूं, जो ये पिछले 12 महीने में हुआ है, इसमें टॉप जो 10 बिगेस्ट ब्रोकर्स हैं, जो एएमसीज हैं, मान लो जैसे एसबीआई हो गया, आईसीआई हो गया, एचडीएफसी हो गया, एक्सिस वगैरह हो गए, तो 10 सबसे बड़े एएमसीज में से 5 के अंदर सरप्राइज इंस्पेक्शन किया है SEBI ने। यहाँ पे क्वांट में और इसमें डिफरेंस ये है कि ये जो इंस्पेक्शन है जो इन एएमसीज के अंदर हुई है, ये सरप्राइज इंस्पेक्शन है, रेगुलर इंस्पेक्शन है और इसके लिए SEBI को किसी तरीके की परमिशन की ज़रूरत नहीं है, वो किसी भी एएमसी के अंदर जाकर सरप्राइज इंस्पेक्शन कर सकती है। लेकिन क्वांट के जो अंदर हुआ है उसके लिए SEBI को बाकायदा परमिशन की ज़रूरत है। ऐसे ही जाके किसी ऑफिस में वो सीजर ऑपरेशन नहीं कर सकती, सरप्राइज तो कर सकती है, लेकिन जो डिवाइस सीजिंग होती है वो ऐसे ही वो नहीं कर सकती है। तो यहाँ पे क्वांट वाले में ये डिफरेंस है। तो अभी तक जो बातें सामने आई है वो ये नहीं है कि क्वांट के अंदर रेगुलर इंस्पेक्शन था, क्वांट के किसी एक फंड मैनेजर या डीलर या ब्रोकर के खिलाफ कुछ सबूत SEBI के पास थे, तभी उन्होंने सीजर ऑपरेशन चलाया था। लेकिन अपडेट नहीं दे रही है SEBI, कुछ पता नहीं क्यों नहीं दे रही, वो तो उसके ऊपर है। लेकिन यहाँ पे ये एक न्यूज़ है कि SEBI अब उस पुलिस की तरह नहीं है जो कि चोरी होने के बाद या उसके मतलब कोई भी जो गलत काम हो जाता है उसके बाद पहुंचती है। SEBI अब उस पुलिस की तरह हो चुकी है जो चोरी को रोकती है गश्ती करके। तो बहुत बढ़िया काम, बहुत अच्छी न्यूज़ है। और भले ही आपको लगे कि अरे क्यों ऐसा ये कर रही है वो कर रही है, लेकिन मुझे तो भाई बहुत, मैं तो सपोर्ट में हूँ कि बहुत बढ़िया ये करना ही चाहिए। क्योंकि सरप्राइज विजिट, विजिट से क्या होता है, एक तरीके का डर आता है कि कभी भी ऑफिशियल आकर हमारे डिवाइसेस का इंस्पेक्शन कर सकते हैं, और ऐसे में क्या होगा कि डर बनेगा। और स्कैम को रोकने के लिए, ये सब जो फ्रॉड होते हैं उनको रोकने के लिए डर की ही ज़रूरत है। अब कुछ जो एएमसी के जो अनोनिमस हैं, मनी कंट्रोल की ही ये भी रिपोर्ट है कि उन्होंने अपना पहचान जाहिर नहीं किया है, लेकिन उनका कहना है कि ये रेट्स सही नहीं है, इससे जो, जो भी लोग गलत करते हैं वो और ज़्यादा सतर्की, सतर्क होकर गलती करेंगे, उनको पकड़ना और मुश्किल हो जाएगा। अगर डिवाइसेस की ही बात है तो डिवाइसेस पर से डेटा हटाना आसान हो जाएगा और वो बहुत ज़्यादा सतर्की के साथ डेटा हटा के काम करेंगे। तो ये सारी चीज़ें दो पक्ष हैं। कुछ लोगों का मानना है कि इन रेट्स से जो चोरों को पकड़ना है और मुश्किल हो जाएगा, वो और सतर्क से काम करेंगे। और कुछ लोगों का मानना है कि इन रेट से चोरों के मन में डर बैठेगा और वो चोरी करने से डरेंगे। आप किस साइड में हो नीचे कमेंट में बताना।